लिखो, new friendship treaty was signed between India and Bhutan. Bharat और भूटान की नई मैत्री संधि पर हस्ताक्षर हुए। ये दो हज़ार सात की बात है। इसमें क्या संशोधन हुआ लिखें, साइन हुए। Amendment were made to article two and six. Amendments were made to article two and six of the nineteen forty-nine treaty. संशोधित संधि में, या लिखें उन्नीस सौ उनचास की मैत्री संधि में अनुच्छेद दो और छह में संशोधन किए गए। हाँ, आर्टिकल दो और छह में संशोधन किए गए। दो में क्या लिखा है लिखिए, article two provided that Bhutan would be guided. Article two provided that Bhutan would would be guided by India's advice in the conduct of its foreign policy. India's advice in the conduct of its foreign policy. इसमें कहा गया है कि अनुच्छेद दो में यह प्रावधान था कि भूटान अपने विदेश नीति के संचालन में भारत की सलाह से निर्देशित होगा। हाँ, अगर भूटान कोई संबंध बनाता है किसी दूसरे देश से तो उससे गाइड करेगा उसको भारत। ये नाइनटीन फोर्टी नाइन के ट्रीटी में आर्टिकल टू में लिखा था, लिखा है, ठीक है, जिस पर इसको आपत्ति थी कि हम हर चीज़ आपसे पूछ के ही करेंगे क्या, ठीक है ना। तो अब भारत क्या करेगा, जैसे आपको आपत्ति है तो क्या करेगा, कहेगा ठीक है हम इसको हटा लेते हैं, मतलब इससे अपना इंटरवीन हटा लेते हैं, आप अपने ढंग से तय कर लीजिए।
और वैसे भी टाइम के साथ ये दरकार भी है कि चीज नियम जो होते हैं उन परिस्थितियों में, जिन परिस्थितियों में ज़्यादा ज़रूरी थे बने, अब आज एक्सपोजर अच्छा है तो उसको भी भाई थोड़ा यहाँ वहाँ सोचना चाहता है तो सोचने दीजिए। कुछ रिस्ट्रिक्शंस जो भी हो सकते हैं ज़रूरी, और फिर ख़राब सोचेगा तो पता भी चलेगा, और ख़राब होने वाला होगा तो आप तो पहले से रहे ही हैं। जैसे बच्चे दस ग्यारह साल बारह पंद्रह साल के हो जाते हैं, दुकान खुद ही जाने लगते हैं, है ना, खुद सामान वामान लाते हैं, तो आप बार बार थोड़ी उनको समझाते रहेंगे। तो इसमें आगे एक लाइन लिखिएगा, It now call for cooperation, it now call for cooperation in place in place of advice so that Bhutan can run its foreign policy more freely. Bhutan can run its foreign policy more freely. अब इसमें सलाह के स्थान पर सहयोग की बात कही गई, समझ गए? बोला भारत बोला हम सलाह नहीं देंगे, ज़रूरत पड़ेगा तो हम सहयोग करेंगे आपकी। तो सलाह के स्थान पर शब्द क्या आ गया? सलाह के ओ सलाह के स्थान पर सहयोग शब्द आ गया, not advice, अब कोऑपरेट करेंगे, ठीक है, ताकि भूटान अपनी विदेश नीति को अधिक स्वतंत्र ढंग से चला सके। अब इसमें सलाह के स्थान पर सहयोग की बात कही गई है ताकि भूटान अपनी विदेश नीति को अधिक स्वतंत्र ढंग से चला सके। ये दो हज़ार सात में हो गया, ठीक है। अब जैसे जब सिविल सर्विसेज सवाल पूछता है तो सिविल सर्विसेज ये नहीं पूछेगा कि भारत और भूटान के बीच में कब ट्रीटी हुई थी। सिविल सर्विसेज पूछेगा कि भारत और भूटान के बीच में जो नाइनटीन फोर्टी नाइन का मैत्री संधि थी, फ्रेंडशिप ट्रीटी थी, उसमें विदेश नीति भारत के सलाह से ही संचालित होती थी, है ना। मगर अब सलाह के बजाय सहयोग की बात कही गई है। उक्त का संबंध है ए बी सी डी उत्तर बनाएगा। अब अगर आपका कंसेप्ट क्लियर होगा तब आप उत्तर तक पहुंचेंगे।
क्योंकि जीके की तरह नहीं पूछता है वो। पीसीएस में तो कभी कल्पना भी नहीं कर सकता कि इसमें कोई सवाल बनेगा। एक सवाल बन सकता है कि भारत भूटान के बीच में मैत्री संधि कब हुई थी, बस नाइनटीन फोर्टी नाइन। लेकिन तोड़ मरोड़ करके चीज़ें नहीं पूछता, तोड़ मरोड़ करके सिविल सर्विसेज ही पूछता। तो इसमें अगला थोड़ा सा एक लाइन लिखो, तो ये बात हो गई। अब आर्टिकल सिक्स में क्या हुआ लिखिए, with the amendment in article six, with the amendment of article six, Bhutan now has the right to important right to important. घातक को क्या बोलोगे यार, गैर घातक को क्या बोलोगे? गैर घातक, घातक को क्या बोलोगे अंग्रेजी में? हाँ, डेंजरस। और कुछ? हम्म क्या नहीं, खतरा और घातक में अंतर ही नहीं है। गुड, वेरी गुड। देखो नॉन लीथल लिखो, right to important non lethal military equipment without India's permission. Lethal बोलते हैं घातक को। हार्मफुल तो क्या होता है, खाने पीने की चीज हुई है ना। डेंजर तो अलग चीज हो गया ना। ठीक है, लिख लिया। ये कह रहा था कि अनुच्छेद छह में किए गए संशोधन से भूटान को अब तक, अब भारत की अनुमति के बिना गैर घातक सैन्य उपकरण आयात करने का अधिकार मिल गया है। को समझे ना, भारत अब वो क्या करेगा, भूटान गैर घातक हथियार चाहे तो बिना भारत से पूछे इंपोर्ट कर सकता है, एक्सपोर्ट तो करेगा नहीं, खरीदेगा ही, इंपोर्ट कर सकता है। ठीक है, हम्म गैर घातक सैन्य उपकरण आयात करने का अधिकार मिल गया। तो उसको आर्टिकल दो से क्या हुआ, हमने एडवाइस, हाँ बोलिए कुछ कहना है?
कौन? अरे छोड़ो यार, जो लिखा है। घातक नहीं है तो खरीदे कोई ज़रूरी थोड़ी है कि साइकिल घातक नहीं है तो हम लेंगे ही नहीं उसको। कोई भी वेपन सेफ्टी के लिए मान लो लेना है, मान लो एक कोई फाइटर विमान ही खरीदना है, कोई मिसाइल लेना है, कोई वैसी चीज़ लेनी है अपने प्रोटेक्शन के लिए जो दूसरे देशों के लिए, भारत के लिए या वैसी चीज़ों के लिए घातक नहीं है। हाँ, चाकू घातक कहाँ माना जाता है? चाकू तो सेफ्टी मानी जाती है। सब्जी काटने की चाकू से गला नहीं लोगों ने काटा क्या घर में किसी का? काट ही दिए होंगे गुस्से में, लेकिन उसको कभी घातक आपने माना उसको? तो ऐसे कुछ चीज़ें जो रोक रही होगी आर्टिकल सिक्स में कि आप किसी प्रकार का वेपन नहीं लेंगे, लेकिन सुरक्षा के लिए अगर कुछ चीज़ लेना चाह रहा है और जो गैर घातक हैं तो लेने दो उसको, ठीक है। इतना तो हम भी नहीं सोचे जो तुम यार पूछ रहे हो कि गैर घातक जब है ही नहीं घातक तो ले ही क्यों रहा है वो, है ना। हाँ, लेकिन इसमें अब घातक का मतलब एक, जैसे मान लो एस फोर हंड्रेड खरीदने लगे आप, परमाणु बम बनाने लगे, तो ये घातक हो जाएगा ना। तो उसको बोला कि वो बिना भारत के सहयोग के, बिना बातचीत के वो कर सकता है इसको। अब मान लो उसको पाकिस्तान या चाइना जो है कहे कि हमारे यहाँ से ये ले लो, ये वाला वेपन ले लो, ये हथियार ले लो, कोई बरगला के दे सकता है ना भाई। जैसे बच्चे को कहें जो खराब चीज़ है वो मत लेना, मतलब खराब चीज़ का ये मतलब नहीं खाए हो तुम बीमार हो गए, ये है वो है। अब कोई चॉकलेट टॉफ़ी कुल्फ़ी खिला रहा है, खा लेना। तो अब आप ये नहीं कह सकते ना कि जब घातक ही नहीं तो लेने की क्या ज़रूरत है। हो सकता है कुछ सेफ्टी के काम आता हो, उसको लगता है कि हमें लेना चाहिए तो ले लें, ठीक है। कभी कभी कुछ चीज़ बेटा किसी के हमले के लिए होता है वो घातक माना जाता है, अपनी सेफ्टी के लिए होता है तो वो सुरक्षा कवच माना जाता है। जैसे देखे होंगे आयरन डोम है जो इजराइल का, वो उसके लिए क्या है, सेफ्टी वाल्व है, है ना। लेकिन घातक किसी के लिए भी नहीं है, क्योंकि जो लोग हमला कर रहे हैं उनके हमले को कमज़ोर कर देता है, ख़त्म कर देता है। लेकिन दिक्कत तब है कि जब वो ड्रोन से या मिसाइल से उसको गांजा तोड़ेगा, अब घातक हथियार हुआ उसके लिए।
तो ऐसे कुछ अगर कोई चीज़ करना चाह रहा होगा जिसको आप शस्त्र की श्रेणी में रख सकते हैं बट घातक नहीं है। अब आजकल की दुनिया में क्या है, अच्छा बताइए, आपके पास बैलिस्टिक मिसाइल है या इस तरीके की कोई चीज़ है तो इतना घातक नहीं लोग मानते जितना एटम बम को मानते हैं। अब तो जो देश में एटम बम नहीं है ना, उस देश से खतरा ही नहीं है, जबकि सारी और चीज़ चाहे जितनी हो। मतलब दुनिया का सबसे घातक हथियार अब क्या हो गया है? Atom bomb. और जिनके पास एटम बम नहीं है उनसे डर नहीं है। तो एटम बम है, बैलिस्टिक मिसाइल, ऐसे आलतू फालतू मत खरीदना। बाकी तुमको खरीदता कौन है एटम बम, लेकिन चोरी छुपे कई लोग तो फार्मूला दे ही देते हैं। अब जैसे पाकिस्तान को तो फार्मूला ईरान ने ही दिया है ना, हम बता रहे हैं। पाकिस्तान के पास कहाँ से परमाणु बम आएगा? ये गजनी है, गोरी है, ये सब मिसाइल तो ईरान से ही लाया है वो, वही तो देता है। हमने ब्रह्मोस नहीं दिया उसको, खरीद रहा है ना वो। कौन खरीद रहा है? हाँ, कौन? फिलीपींस खरीदा है। कितने खरीदा, कितने के लिए? अब जैसे ताइवान है, ताइवान के पास एटम बम होता तो थोड़ा शक्ति बैलेंस कर लेता ना, लेकिन एटम बम बनाए कहाँ से? एटम बम बनाने के लिए आपके पास रिसर्च सेंटर होने चाहिए, लेबोरेटरी होनी चाहिए, अच्छे साइंटिस्ट होने चाहिए, तभी तो फार्मूला खोजेंगे। कोई फार्मूला या तो दे दे आपको। ईरान उरान थोड़े से अपने दुश्मन देशों की जो वैसे देश हैं उनकी मदद कर देता है, जैसे पाकिस्तान का किया था वो, मिसाइल उसाइल तो दे, ले ही लेता है चोरी चुप के वहाँ से, नाम बदल देता है, अपना बना लेता है उसको। ईरान ने दिया गोरी गजनी जो नाम का मिसाइल है, नाम इसने रखा है, लाया वहीं से है। इसीलिए इसके पास जो है ना, ले लेता है लेकिन बना नहीं पाता है ना। जैसे माना आपने मिसाइल बनाना नहीं जानते हैं तो जब छोड़ देंगे ख़त्म हो जाएगा तब क्या करेंगे? जैसे ये मोबाइल है, अगर हमारे घर में बनता है तो ये ख़राब हो गया तो दूसरा ले लेंगे। अब मान लो ये मोबाइल हम खरीद के लाए हैं ना, ये टूट गया तो फिर या तो खरीद के ही लाएंगे, तो परमाणु बम तो रसिया हो, अमेरिका हो, India हो, ये सब तो बनाते हैं ना। क्रांतिकारियों को नहीं देखते, बम बनाना भी जानते थे वो, क्योंकि बम फोड़ते समय ख़त्म हो गया तो खरीदने कहाँ जाएंगे, वहीं अपना चूरन वूरन डाल के फिर से तैयार कर लेंगे बम। फार्मूला सीखते थे ना वो बम बम बनाने का, तो टिकाऊ रहेगा ये। अब ताइवान के पास अगर बम होता तो रसिया, ये थोड़ा, ये चीन थोड़ा सा, अब उस सब की कृपा पर है, अमेरिका अमेरिका यही सब बचाएंगे उसको। और अमेरिका प्रत्यक्ष लड़ता नहीं है, फिर अपना पोत भेज देगा, युद्धक विमान भेज देगा, थोड़ा बैलेंस करेगा। हमला करके तो देखे, इसको याद दिला देंगे। ताइवान पे हमला तो करें, विश्व युद्ध हो जाएगा। भारत भी क्यों बर्दाश्त करेगा? असल में होता है कि जब एक देश दूसरे देश में हमला करता है तो पर्टिकुलर उस देश का ही नुकसान नहीं होता है, जो हमलावर देश होता है वो मनोवैज्ञानिक बढ़त ले लेता है और शक्ति असंतुलन का विश्व में एक बयार बहने लगती है, एक प्रकार से गुंडई हो गई उसकी। तो उसको मैनेज करने के लिए जो एक देश, जैसे पोलैंड, जर्मनी ने किस पे हमला किया था? पोलैंड पे। जर्मनी ने, हिटलर ने पोलैंड पे हमला किया। अब बाकी अगल बगल के देशों पर इसका साइड इफेक्ट जाएगा कि क्या है यार ये, तो विरोध करेंगे। विरोध इसलिए नहीं कर रहे हैं कि पोलैंड से बहुत मोहब्बत है, पोलैंड इसलिए विरोध इसलिए कर रहे हैं कि ये गुंडई कर रहा है, कल हमारे ऊपर ना आ जाए, तो वो शांत नहीं बैठेंगे। अब आप पोलैंड की तरफ से घुस गए तो जो जर्मन की तरफ वाले हैं वो भी आ जाएंगे उसमें, क्योंकि गलत है भाई, महाभारत में दोनों तरफ से लोग आए ना, भले ही हार जीत किसी की भी हुई, लड़ाई तो दोनों तरफ से हुई और दोनों तरफ से लोग मिल रहे थे। ऐसे विश्व युद्ध में हुआ, जर्मनी की तरफ तो जापान था ना, तो अब जैसे हम पाकिस्तान हमसे वार हो जाए तो कुछ देश हमारी तरफ आ जाएंगे, कुछ पाकिस्तान की तरफ चले जाएंगे। जैसे हम लोग रसिया यूक्रेन के बीच है, फ़लस्तीन इजराइल के बीच है, ईरान ने जो ड्रोन वगैरह से हमला किया उसको लेकर के देश वैचारिक रूप से तो आपस में अलग हैं ही, यही हथियार से लड़ाई शुरू हो गया तो तबाही शुरू हो जाएगा।
ठीक है, ये बताना था एक तो इसमें, है ना, कि ये आयात नहीं। लाइन बदल के लिखिएगा। There is also a provision in in this friendship treaty, there is also a provision in this friendship friendship treaty, इस मैत्री संधि में यह भी प्रावधान है कि that Bhutan will not do any activity, Bhutan will not do any activity on its land, on its land, nor allow anyone, not allow anyone to do what may be done against India, to do what may be done against India. प्रावधान है कि भूटान अपनी भूमि पर ऐसी कोई गतिविधि नहीं करेगा और न ही किसी को करने की अनुमति देगा जो भारत के विरुद्ध हो सकती है। ठीक है, ठीक है ना। अब एक हेडिंग बनाएंगे, भारत की मूल चिंता, इंडियाज ओरिजिनल कंसर्न लिख सकते हैं। ओरिजिनल कंसर्न, उसकी चिंता का फंडामेंटलिज्म क्या है। हम्म भारत की चिंता क्या हो सकती है चला? हाँ, उसकी चिंता है कि चाइना घुसपैठ ना कर ले, ठीक है ना। और डोकलाम विवाद से यह जो है थोड़ा जस्टिफाई भी हो गया। चाइना उसको लोभ न दे दे, चाइना उसके सुख समृद्धि को लेकर के उसके देश के भीतर निवेश न कर दे और उसके बहकावे में भूटान आ न जाए, क्योंकि उसने आर्टिकल दो में तो आपने देखा ही है कि विदेश नीति फ्री हो गई उसकी, लेकिन हालांकि बोला है कि भारत से सहयोग लेंगे। और सहयोग का, अब सहयोग तो एक अच्छा शब्द है, लेकिन सहयोग नहीं लेना भी सहयोग ही है। हमें आपका कोई सहयोग नहीं चाहिए, इतना सहयोग कीजिए कि आप मुझे कोई सहयोग मत कीजिए। बांग्लादेश ने ऐसे ही किया। ये शेख हसीना मैडम जो हैं, चाइना ने इनको लॉलीपॉप दिया, कुछ साल पहले की बात है, एक आध दशक हो गया। तो इन्होंने, अरे मोदी जी के शासनकाल की बात बता रहे, मतलब दस साल के अंदर की बात है। चाइना ने इनको लॉलीपॉप दिया। और चाइना का लॉलीपॉप कैसे, चाइना कैसे घुसता है जहाँ ज़मीन में नहीं घुस सकता? चाइना भाषा के साथ घुसता है। चाइना वहाँ के विद्यार्थियों को आकर्षित करने के तौर पर घुसता है। जैसे बांग्लादेश की ज़मीन में तो नहीं घुस सकता ना, वो तो कहीं और है। तो वो क्या करेगा, वहाँ बांग्लादेशी बच्चों को स्कॉलरशिप दे देगा, पढ़ने के लिए अपने तरफ आकर्षित करेगा। ढाका यूनिवर्सिटी में कहेगा मंदारिन का डिपार्टमेंट खोल लीजिए। त्रिभुवन विश्वविद्यालय नेपाल में है, वहाँ डिपार्टमेंट ऑफ मंदारिन है, वहाँ के बच्चे मंदारिन सीखते हैं। अब मंदारिन सीखेंगे तो कैसे, देखो अब आपको स्कॉलरशिप देंगे हम, आप हमारे यहाँ से चाइना में अभी भी चले जाइए, इंडिया के चले जाए, छः लाख रुपये लगता है एक साल की फीस एम बी बी एस की, रहना खाना सब हो जाता है। मतलब पाँच छः लाख रुपए में आप एक साल चाइना में एम बी बी एस कर सकते हैं। ये जितने अगल बगल के देश हैं उनको बहुत ऑफर रहता है उसके लिए। जिन लड़कों को नीट ऊट में नहीं होता है वो चाइना में नहीं चले जाते हैं एम बी बी एस करने, पाँच छः लाख रुपए देके। यहाँ तो जितना आप एक एक साल की फीस देंगे प्राइवेट कॉलेजेस को, वहाँ पे पूरी पढ़ाई करके चले आएंगे आप उतने पैसे में। तो वो क्या करेगा कि आप स्कॉलरशिप दिया आपको, अब वहाँ मैंडेटरी क्या कर दिया, आपको मंदारिन आनी चाहिए। तो बच्चे क्या करेंगे, मान लो प्लानिंग क्या करेंगे, जैसे आपको मान लिया वहाँ जाना, अमेरिका जाना, यूरोप जाना, तो आईलेट्स वगैरह करते हैं कि नहीं करते हैं? अंग्रेजी अंग्रेजी का स्कोर करते हैं कि नहीं, अंग्रेजी अंग्रेजी। वैसे वो लड़के क्या करेंगे, मंदारिन सीखेंगे, रहेंगे नेपाल में, रहेंगे बांग्लादेश में, सीखेंगे मंदारिन, तो वो भाषा आप सीखेंगे। जब वहाँ जाएंगे तो वो भाषा आपको आता है तो एक्सेप्टेंसी हो जाएगी। एक तो उसके भाषा क्या आपको दूसरा देश सीखने लगा, तो जब भाषा is a part of culture, language is a part of culture, तो आप उसके कल्चर को एक्सेप्ट करने लगे। जब उसकी भाषा जान जाएंगे तो उसके बातचीत को समझने लगेंगे, उसके हाव भाव को समझने लगेंगे।
तो आपका जो यूथ है वो चाइना में पढ़ने लगा। तो आप चाहे छः ही लाख रुपए दे रहे हैं तो छः लाख रुपए आपका देश का तो गया ना बाहर। तो आप सर्वे करके गूगल में रिसर्च कर लेना कि जितने नेपाल के बच्चे पहले दिल्ली आते थे India पढ़ने, अब सीधे बीजिंग जाते हैं, India में कम आते हैं। वही लॉलीपॉप। अब आप अगर सीमा का अतिक्रमण नहीं कर सकते हैं तो विचारों पर अतिक्रमण कर लीजिए। अब मालदीव हो, श्रीलंका हो, बांग्लादेश हो, नेपाल हो, भूटान हो या पाकिस्तान हो, मान लो ऐसे तमाम देशों में चाइना अपने यहाँ आकर्षित कर ले और सबको अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन दे दे और वो पढ़ाई लिखाई करें, तो वो उसकी मोनोपोली इन दक्षिण एशियाई देशों पे बन गई कि नहीं, भाषाई रूप में और अपने तरफ अप्रोच करने के रूप में। भाई आप कनाडा जाते हैं पढ़ने, आप अमेरिका जाते हैं, यूरोप के देशों में पढ़ने जाते हैं, तो आप ज़रा सोच के देखिए कि उन देशों की इकोनॉमी को आप मैनेज कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। हाँ, आप वीज़ा लेते हैं तो वीज़ा का जो पैसा देते हैं किसके पास जाता है? इंग्लैंड जाएंगे तो वीज़ा का पैसा नहीं लेगा क्या? तो आप पैसा किसके पास चला गया? और आप इंग्लैंड जाने के लिए परेशान हैं, तो लाखों लोग इंग्लैंड जाएंगे तो पैसा तो इंग्लैंड के पास चला जाए। इंग्लैंड को, इंग्लैंड ऐसा क्या करता है जो इतना कमाता है भाई? अमेरिका ऐसा क्या कर लिया कि इतना कमा रहा है? सालों के यहाँ बर्फ़ के तूफान चलते हैं, आधा अमेरिका बर्फ़ में डूबा रहता है, बारिश हो जाए तो उनकी गाड़ियाँ सड़कों पर तैरने लगती हैं। आखिर इतना विकास वो कैसे कर लिए, किसके पैसे से? आप यहाँ डी ए वी कॉलेज में देखें, कोई जो है वहाँ का आया हुआ है, जर्मनी का, बी ए कर रहा है आपके बगल में बैठ के। हाँ नहीं, आप बताइए, आप जे एन यू में या दिल्ली यूनिवर्सिटी कहीं यहाँ वहाँ चले जाएंगे दो चार ठो मिल ही जाएंगे, लेकिन आप देहरादून बताइए कौन से दोनों यूनिवर्सिटी में चले जाइए, पढ़ने आया है तो काहे जीभ लटक चट रहती है आपके, वहाँ कनाडा जाएंगे यहाँ जाएंगे, ऐसी कौन सी पढ़ाई करा रहा है वो? तो चाइना हमारे गरीब जो टाइप के बांग्लादेश नेपाल के हैं उनके लिए चाइना अप्रोच करना आसान है, और चाइना ने फैसिलिटी भी दे दी है। तो इससे क्या करेगा आपके युवाओं का, आप नेपाल में चले जाइए, नेपाल का युवा भारत विरोधी नारे लगाता है, मोदी साहब जब प्राइम मिनिस्टर हुए थे तो वहाँ का संविधान एग्जीक्यूट हुआ। कहाँ का? नेपाल ने नया संविधान इम्प्लीमेंट किया। नेपाल पौने तीन करोड़ की पॉपुलेशन है, जिसमें सवा करोड़ ऑलमोस्ट आधा है ना तराई इलाके में रहते हैं, मधेसी बोलते हैं उनको। उन तराई इलाके में रहने वाले सवा करोड़ लोग मधेसी कहलाते हैं। और मधेसी वो कहलाते हैं जो बिहार उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे और नेपाल में बस गए, उनको मधेसी कहा जाता है। तो इनकी संख्या सवा करोड़ है, यानी पौने तीन करोड़ में ऑलमोस्ट आधे हैं। औली वहाँ का प्रधानमंत्री था उस समय, उसी के समय संविधान एग्जीक्यूट हुआ। तो जो संविधान में मौलिक अधिकार था, मधेसियों को अलग दिया गया और मूल नेपालियों को अलग दिया गया, एक जैसा नहीं था। तो मधेसियों को ये बात बहुत अखर गई। एक मौलिक अधिकार के साथ एक दो जगह और क्लॉज है जहाँ पर उनके साथ एक प्रकार सौतेला व्यवहार किया गया। तो मधेसी जितने थे आंदोलित हो गए कि संविधान गलत है, ये नहीं मानेंगे। इसको लेकर के महीनों आंदोलन चले। तो मधेसियों ने क्या किया कि सब तराई इलाके में पूरा ट्रक फ्रक जितने जाते थे सबको रोक दिया, विरोध चल रहा था। और नेपाल फड़फड़ा गया, क्योंकि सारा माल तो India से जाता है, तो खाएंगे क्या वहाँ। भाई गोरखपुर उत्तर प्रदेश वाला जो सीमा था सारा सीज कर दिया उन लोगों ने। जब सील हो गई पूरी सीमा तो फिर अंदर भूचाल मच गया। तो औली ने धमकाया मोदी जी को कि आप जो है ये आंदोलन तोड़वाइए, नहीं तो हम मजबूरन चाइना की तरफ झुकना पड़ेगा हमको। मोदी जी keep silent. असल में गलती मोदी जी की थी ही नहीं, गलती तो उन्हीं ससुरों की थी। भाई तुमने अपना संविधान बनाया, मोदी जी से क्या मतलब? और आप सोवरेनिटी कंट्री हो, उसमें मोदी जी थोड़ी हस्तक्षेप करेंगे ना। मोदी जी किसी को बोले हैं कि तुम आंदोलन करो, उनसे क्या मतलब था। कीप साइलेंट, उन्होंने कुछ नहीं बोला। उसने कहा कि हम अगर आप हमारा सहयोग नहीं करेंगे इसमें तो हम चाइना की तरफ झुकेंगे। इस पर भी उनकी कोई टिप्पणी नहीं थी। और उधर से चाइना जो है, जैसे होता है ना कि जीभ निकाल के आओ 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 आओ, तो वो एक प्रकरण आया जब चाइना की तरफ झुका वो, और रसद सामग्री चाइना की तरफ से आई, जो सुविधाएं इधर से रुकी हुई थी उधर से आई। ठीक। तो अब अगर भारत ये सोचे कि भाई उनके राइट्स को कोई बात नहीं यार छोड़ो, तो कल एक जो तुम्हारा जो नेपाल, भारत चाहेगा तो फिर आधा कर देगा तुम्हारे नेपाल को, तराई वाला एक नया नेपाल बनवा देगा। लेकिन भारत को नेपाल तोड़ करके फ़ायदा नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि नेपाल हमारे लिए नुकसानदेह वाला नहीं है। लेकिन चाइना की बुरी नज़रों से कैसे बचे ये सोचने वाला ज़रूर है। तो जैसे सुशील कोइराला वगैरह, जो कोइराला घराने के लोग आते थे, ये भारत पसंद लोग थे। ये जो औलिया प्रचंड ये सब आते हैं, ये सब चाइना परस्त हैं। तो यहाँ जितने माओवादी किस्म के होते हैं, कम्युनिस्ट टाइप के जो आते हैं, वो चले जाते हैं चाइना की तरफ। तो उसके बाद वो चला गया, रसद सामग्री उमग्री जो भी कम ज़्यादा पाया, अपना आंदोलन चला, फिर बार्गेनिंग हुई, शांत हुआ आंदोलन। तो औली आया था यहाँ पर भारत में, तो मोदी जी ने उसको बड़ी खरी खोटी सुनाई थी। मतलब जैसे लड़कों को नहीं टोंट मारते हैं, जैसे कहते हैं अच्छा बहुत गए थे तुम चाइना, <laughs> इस स्टाइल में <laughs> बहुत उसको सुनाए थे। और औली ऐसा प्रधानमंत्री है, अब तक चाइना का, अब तक नेपाल का ये रिकॉर्ड रहा है कि कोई भी प्राइम मिनिस्टर बनता है तो उसकी पहली फर्स्ट विजिट India होती है। दिमाग में रखना कि औली एक ऐसा प्राइम मिनिस्टर है जिसकी फर्स्ट विजिट चाइना हुई थी। यही अपवाद है। प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद हर प्रधानमंत्री पहले दिल्ली आता है, लेकिन औली ऐसा प्रधानमंत्री था जो बीजिंग गया था। ये उसी समय का ये मामला था असल में। कोइराला जी थे तब झंझट नहीं था। और नेपाल की हालत आप इस बात से पता कर सकते हैं कि चौबीस अप्रैल को, चौबीस अप्रैल दो हज़ार पंद्रह की बात, नेपाल में भूकंप आया। मोदी जी को ऑलमोस्ट एक साल प्राइम मिनिस्टर बने हुआ था। सुशील कोइराला वहाँ के प्रधानमंत्री थे। मोदी उनको फ़ोन करके बताए, बहुत तबाही हुई थी। नेपाल के प्रधानमंत्री को भारत का प्रधानमंत्री बता रहा है कि यार तुम्हारे देश में यार भूकंप आया हुआ है, उसको ये भी नहीं पता है।
प्राइम मिनिस्टर मोदी ने सुशील कोइराला को फ़ोन किया कि आपके नेपाल में बहुत ज़बरदस्त भूकंप आया हुआ है। यानी कि सुशील कोइराला वहाँ के प्राइम मिनिस्टर को भूकंप की सूचना हमारे प्रधानमंत्री से मिली। यानी भूकंप उसके यहाँ, तबाही उसके यहाँ, सूचना हमारे यहाँ है। नहीं है ना उसके पास विज्ञान विज्ञान उतना स्ट्रांग सब। और उसके बाद दो महीना, वैसे अंतर्राष्ट्रीय मानक यह है कि कोई भी मीडिया हो, कोई भी कार्यकर्ता हो, आप अट्ठाईस दिन से ज़्यादा किसी देश में रह नहीं सकते, आपको अट्ठाईस दिन के बाद बाहर आना है। भूकंप इतना बड़ा था कि ये जितने ये मीडिया वाले थे सब वहीं थे, और दो दो महीने हमारी एन डी आर एफ ये वो सब वहीं काम करती रही। ये इस मानक का भी उल्लंघन हो गया वहाँ। और थोड़ा सा जो एक प्रभाव था भारत का ना, वो भारत ही नहीं अगल बगल के देशों ने भी मदद की है, पाकिस्तान भी थोड़ा मदद कर रहा था जो जिससे बन पड़ रहा था तो। लेकिन भारत का अग्रेशन बहुत स्ट्रांग, भारत ऐसे मदद कर रहा था जैसे भारत में ही भूकंप आया हो। खाना, खर्चा, कंबल, कपड़ा, डॉक्टर, फलाना ढिमका, टीवी पे चौबीस घंटे चल रहा है यही, ये हुआ वो हुआ फलाना हुआ ढिमका हुआ। वहाँ के जो चाइना परस्त लोग थे वो आंदोलन कर दिए भारतीयों के खिलाफ। भारत की मीडिया जहाँ जाती थी पत्थर मारते थे कि तुम यहाँ से जाओ, मेरे देश से निकलो। उनको लगा कि यार ये तो भारत मैं कर दिया इसको, और ये उकसाया किसने था? चाइना ने, क्योंकि चाइना के कुछ लोग तो बात समझने वाले वहाँ थे ही ना, माओवाद वगैरह जो कम्युनिस्ट टाइप की विचारधारा वाले लोग थे। तो भारत का जो स्टैंड मतलब नेपाल या भूटान में रहता है, क्योंकि भारत स्वयं इतना अमीर देश नहीं है, इसलिए अड़ोस पड़ोस की बहुत मदद नहीं कर सकता है। अभी देखिए क्या बोलते हैं, अरे यार भूटान को प्राइम मिनिस्टर गए, भूटान को कुछ पैसा दे के आए। जाते हैं, अब देखो आप आई ए एस ऑफिसर है, किसी के यहाँ जाएंगे तो केला कुछ सौ दो सौ रुपये दे के ही आएंगे। तो भारत अगर कहीं जाता है तो कुछ देना ही पड़ेगा आपको। भूटान को दे के आए और पचहत्तर शायद करोड़ रुपया जो है मालदीव को भी दिए। वो मालदीव जो लड़ता है हमसे, मतलब हम उसको क्यों दिए पैसा? अब उसको ये शिकायत हो सकती है कि देखिए आपने भूटान को तो इतनी मदद की, हमको कम दिए, है ना। अब जैसे तीन अरब रुपया दे दिया उसको श्रीलंका को, बहुत होता है भाई, कितना पैसा देगा यार। आप जैसे भूटान को दिया, फिर मान लो इसको दे दिया, तो भारत अमीर देश नहीं है ना, भारत लौटने लौटाने के लिए थोड़ी दे रहा है भाई। जैसे हमारे पास है सौ रुपया था, आपने कहा लो बीस रुपया तुम भी, अब आपसे थोड़ी ना लौटाएंगे आप। जब हमारे पास ही हज़ार नहीं है तो हम तुमको कहाँ से पाँच सौ देंगे। चाइना के पास ज़्यादा पैसा है, वो ज़्यादा दे देगा, तो जिसका पैसा पाएंगे उसी का तो गुणगान गाएंगे। और युवाओं का मन बदल दिया। अरे बहुत दिक्कत हो गया है नेपाल वपाल में। आप लोग अंदर से पढ़ेंगे तो चाइना की तरफ बहुत हो रहे हैं कई लोग, जबकि उनको वही होता है कि जो जिसको कोई निगल रहा होता है उसको तो लगता है कि ये मुझको पुचकार रहा है, चूम रहा है, कब मुंह में गप से ले लेता है पता ही नहीं चलता है। भाई नेपाल वपाल को तो लग रहा है कि चाइना हमारा बड़ा हितैषी है, ये हो। एक दिन जब उसका मानचित्र बड़ा कर लेगा, नेपाल को अपना घोषित कर देगा कि हमारा ही देश है, तब जो देश उसको जानते हैं। अब चूँकि गरीबी बड़ी ख़राब चीज़ होती है ना, गरीबी तो कुछ भी करवा देती, सोचने समझने की क्षमता भी ख़त्म करा देती है। आदमी तो ज़रूरी चीज़ भी बेचने के लिए तैयार हो जाता है गरीबी में। वही नेपाल और भूटान का हाल है। भूटान का तो खैर उतना दिक्कत नहीं है जितना बांग्लादेश वगैरह का है। पाकिस्तान के साथ यही हो रहा है। तो मूल चिंता क्या है, जो जैसे हमने बताया कि उसका घुसपैठ ना कर ले। चाइनास लिखे, China's infiltration into Bhutan is a cause for concern of India, concern of India. Bhutan में चीन की घुसपैठ भारत की चिंता का मूल कारण है। देखिए आप हमेशा ध्यान रखो, आप हम देखो दुश्मन जो दिखता है वो उतना खतरनाक नहीं होता है।
जो दुश्मन छुपा होता है वो उनसे भी खतरनाक होता है। अगर दुनिया में आपसे कोई कहे कि आपका सबसे बड़ा दुश्मन कौन है, तो ज़्यादातर लोग पाकिस्तान का नाम लेते थे, लेकिन समझदार आदमी कभी पाकिस्तान को बड़ा दुश्मन नहीं बताएगा। पाकिस्तान हमारा बड़ा दुश्मन नहीं है। जो दुश्मन को बड़ा करे वो ज़्यादा बड़ा दुश्मन होता है, और दुश्मन को बड़ा करने का काम चाइना करता है। तो हमारा बड़ा दुश्मन चाइना है। भारत की भूटान को लेकर के मूल चिंता क्या है उसकी? चाइना घुसपैठ ना करे। और उसका जस्टिफिकेशन क्या है? आपने देखा होगा कि सोलह जून दो हज़ार सत्रह को ये डोकलाम विवाद हुआ था। डोकलाम हमारी ज़मीन नहीं थी, डोकलाम भूटान का ज़मीन था, ट्रंगल है वो। हमारा सिक्किम का इलाका भी उसी से टच होता है, चाइना भी और भूटान भी। वो सड़क बना रहा है वहाँ पे, तो हम लोग उसका विरोध किए। और विरोध करने का जेन्युइन कारण था क्योंकि नाइनटीन फोर्टी नाइन के ट्रीटी में ये भारत का राइट है ऐसा करना। तो भारत कोई अलग काम नहीं किया, वही काम किया जो भारत को करना चाहिए। ठीक हो गया ये। तो भारत की मूल चिंता क्या रहती है कि चाइना जो है इसमें कहीं घुसपैठ न कर ले। इतना ही होता तो एक बार समझ में आता है, ये तो चाइना तो दिखता है, जो नहीं दिखते हैं आपको बड़े अजीब लगेंगे अब जो नाम लेने में जा रहा हूँ। कल्पना कीजिए कि और क्या देश हो सकते हैं जो सामरिक दृष्टि से एशियाई देशों पर या अपने शक्ति संतुलन को बनाए रखने में भूटान की तरफ थोड़ा सा ध्यान देने का प्रयास कर रहे होंगे। हुँ? अच्छा चलिए, यू एस की बात की और हाँ, अगर यू एस सोच सकता है तो रसिया को सोचने में क्या दिक्कत है? हाँ क्या नहीं, India का अगेंस्ट नहीं है रसिया, तो इसका नेचुरल फ्रेंड है, लेकिन अपने पावर को बैलेंस करने के लिए तो काम करता ही होगा ना भाई। प्राइम मिनिस्टर मोदी की तो पुतिन से भी बात होती है और जेलेंस्की से भी होती है।
ये तो उनकी स्ट्रेटजी और मित्रता का हिस्सा है, लेकिन हकीकत यह है कि दो साल से ज़्यादा हो गए युद्ध खत्म नहीं कर पाए कोई। तो शक्ति संतुलन में या युद्ध की नीति में जरूरी नहीं है कि हम मित्र की बात माने ना, हाँ, और क्योंकि मित्र की बात वहाँ तक मानेंगे जहाँ तक हमारी शक्तियों का कमज़ोर नहीं होना होगा। अगर भारत की बात मान करके व्लादिमीर पुतिन युद्ध को रोक देता है या देता उस समय, और कई लोगों को उभरने का अवसर मिल जाता, तो भारत से दोस्ती रखते हुए यह भी तो कह सकता है कि आप टेंशन मत लीजिए, जैसी परिस्थितियां होंगी निर्णय ले लेंगे, कोई ऐसा ज़्यादा गड़बड़ नहीं होगा। हाँ? और फिर किसी भी देश की जो सोवरनिटी है ये उस देश की जिम्मेदारी है ना भाई। हमारी रसिया से मित्रता, इसका मतलब थोड़ी कि वो, वो किसी को अगर उसको आपत्ति है तो हम वो उसको सहेगा, वो कहे उसकी सोवरनिटी नहीं, अपना देश नहीं बचाना उसको। हमारी हमारी सोवरनिटी पर अगर कोई हमला हो जाए और हम अमेरिका से बहुत स्ट्रेटजिक फ्रेंड हैं, तो हम जो बाइडेन की बात मान के चुप हो जाएंगे, कहेंगे नहीं नहीं आपकी बात ठीक है, लेकिन इस मामले में मुझे दो कदम आगे जाना है। हा? हम पूछेंगे सर्जिकल स्ट्राइक करें, एयर स्ट्राइक करें, क्यों पूछेंगे? वो घुस के हमारे यहाँ हल्ला गुल्ला किया हुआ है, हम उसके यहाँ घुसेंगे नहीं। आपको समर्थन करना है, कम करना है, नहीं करना है, ये आपका अपना कंसर्न हो सकता है, अपना अपना सब्जेक्ट हो सकता है। बट मेरी सोवरनिटी पर अगर हमला होगा तो हम उसकी छाती पर लात जरूर रखेंगे। क्यों? तो यही चाहे पुतिन की बात हो या आ, किसी और की भी बात हो, ठीक है ना। तो अगर यू एस ए और रसिया को हम वहाँ स्ट्रेटजिक माने कि यह चिंता भी भारत को हो जाए अगर, या है कि दूसरे भी ताक पे बैठे होंगे कि स्ट्रेटजिक तौर पर या मोनोपोली को अपने स्ट्रांग करने के लिए भूटान की ज़मीन को थोड़ा इस्तेमाल कर सकते हैं, तो चाइना घुसपैठ इसलिए कर सकता है क्योंकि चाइना की सीमा लगती है, लेकिन बाकी लोग अपनी स्ट्रेटजी को एशियाई देशों में या शक्ति संतुलन को दुनिया में और बड़ा करने के लिए ऐसे कमज़ोर और शांत देश ही तो खोजते हैं। भाई चतुर कौन आएगा आपके साथ?
हाँ, जिसके जो जो अपनी ओ टी पी बता देगा उसी के उसी पे तो हैकर काम कर ले जाएगा। आपके फ़ोन पे फ़ोन आया, आप तो चतुर आदमी निकले, लेकिन कई लोग तो ऐसे हैं ना जो अपनी ओ टी पी बता रहे हैं, आज भी बता जब तक क्लास ख़त्म होगी एक दो ठो बता चुके होंगे हमारी ये ओ टी पी है। उसके बाद उनको मैसेज आएगा कि आपके अकाउंट अकाउंट में दो रुपये बचा है, उन तो निकल नहीं पाया, वो दो रुपया निकल नहीं पाया इसलिए नहीं निकाल पाया वो, तो शेष दो रुपया हैं, कहीं बावले घूम रहे होंगे। तो अगली लाइन लिखिएगा, इसके अलावा अन्य यूरोपीय देश भी जोड़ लीजिए। अब वो मैंने क्या बोला कि जो दुश्मन जो दुश्मन आपको साफ साफ दिखता है उससे डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दुश्मन की दुश्मनी जो दिखती है उसके तुलना में हम अपनी स्ट्रेटजी स्ट्रांग कर सकते हैं। दिक्कत वहाँ होती है जो दुश्मन दिखता नहीं है, क्योंकि दिखता नहीं है तो हम अपनी स्ट्रेटजी उतनी पैमाने पर उस मानक पे विकसित नहीं किए होते हैं। भूटान भारत संबंध से संबंध है, लेकिन भारत की चिंता कि चाइना भूटान में घुसपैठ कर सकता है, मतलब एक चिंता रहती है। डोकलाम हमने एग्जाम्पल आपको बता ही दिया। और चाइना कैसा देश है यह हम देखते हैं, जानते हैं, इसलिए बहुत चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, जानते हैं ना तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं। लेकिन अगर अमेरिका, रसिया या अन्य यूरोपीय देश भूटान पर कोई छुपी नज़र रखते हों अपनी शक्ति को बढ़त के रूप में देखने के लिए, अपनी मोनोपोली को स्ट्रांग करने के लिए, या दुनिया के देशों को बैलेंस करने के, जहाँ पर जैसा जिसकी थिंकिंग हो, तो ये दिखते नहीं हैं, समझिए ना, हम्म, दिखते नहीं हैं। और भारत की चिंता उन उन नहीं दिखने वाले और भूटान पर तिरछी नज़र रखने वालों से लेकर के भी है। आप ही के साथ खाएंगे पिएंगे, आप ही के साथ उठेंगे बैठेंगे, आप ही के साथ हंसेंगे, आप ही के साथ हाथ मिलाएंगे, गले मिलेंगे, बाय बाय टाटा सब कुछ करेंगे, और चार बजे भोर में गला काट देंगे जब आप सो जाएंगे।
जो देखे होंगे कि कभी आपने किसी को देखा होगा कि जब किसी की हत्या का प्लान बनाता है, अब हम ऐसे बता दे रहे हैं, हम तो ऐसे हैं नहीं <laughs> है ना, जब किसी की हत्या का प्लान बनाता है ना तो उसको बढ़िया देखेंगे, उसका व्यवहार देखिएगा, उसको पुचकार के मित्रता के साथ दारू पिला के बढ़िया करके आराम से मारता है उसको, ताकि उसको भरोसा हो जाए कि ये आदमी बहुत बड़ा शुभचिंतक है। और एक चीज़ आपको, मैं वैसे तो आप समझदार हैं, लेकिन ज़िंदगी में कभी कभी बुद्धि कहीं यहाँ वहाँ चली जाती है। कभी भी एक्स्ट्रा कोई करिकुलम का हिस्सा बने ज़िंदगी में, बेटा जान लेना, एक्स्ट्रा कुछ नहीं होता। हमेशा चाहे स्त्री हो पुरुष हो, दोनों पर ये लागू है कि ज़िंदगी में एक्स्ट्रा कुछ नहीं होता, एक्सीड कुछ नहीं होता। सक्सीड तो हो सकता है बट एक्सीड नहीं होता। एक्स्ट्रा करिकुलम में, लाइफ के करिकुलम में होता नहीं है। जब कोई आपकी ज़िंदगी में एक्स्ट्रा करने लगे तो सतर्क रहने की आवश्यकता पड़ जाती है। जब आपकी ज़िंदगी में कोई इंटरवीन करे, टोका टाकी करे, आपसे नाराज हो, आपको डांट दे, उससे ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो जो है वो दिख रहा है, लेकिन जो एक्स्ट्रा वाला है वो हकीकत में क्या है वो दिखता नहीं है। और कोई माई का लाल किसी के लिए इतना एक्स्ट्रा होता नहीं। अरे यार, इतना एक्स्ट्रा तो तुम्हारे माँ बाप नहीं होते तुम्हारे लिए। शाम से सुबह <laughs> सुबह से शाम के बीच में चार बार तो तुमको डांट ही देंगे किसी किसी बात पे। एक्स्ट्रा अगर है तो सावधान होने की ज़रूरत है, क्योंकि एक्स्ट्रा में बहुत घातक घात छुपा हुआ। एक्सीड, सक्सीड, सक्सेस की अलग स्ट्रेटजी होती है। एक्सीड आदमी हो सकता है आपको एक फ्लो में ले जाके कहीं धकेलने वाला हो, अतिरिक्त पुचकारने वाला व्यक्ति, अतिरिक्त ध्यान देने वाला व्यक्ति, गलतियों को यूं टाल देने वाला व्यक्ति, ज़्यादातर गलतियां, गलती पे गलती हो रही है और टाले जा रहा है, वो आपके लिए खतरनाक है। जो ज़रूरत पड़ने पे चपाते भी लगा दे, जो ज़रूरत पड़ने पे डांट डपट दे, जो आपके कृत्यों से कम ज़्यादा आलोचना प्रभावित, कभी हाँ कभी प्रशंसा, कभी ये कल ये हो गया आज वो हो गया, ऐसी जो लाइफ स्टाइल में है उससे डरने की ज़रूरत नहीं है। आलोचक से तो आप बिल्कुल डरिएगा ही मत। ज़िंदगी में सबसे खूबसूरत व्यक्ति होता है जो आपके आलोचक होता है, उससे आपको डरना ही नहीं है, आप उससे मत डरिए, क्योंकि वो वो, वो तो कह ही दिया जो कहना था उसको। अब आप कह दिया, आपको अगर लगता है तो ठीक कर लीजिए, नाता तोड़ना है तो तो कह ही चुका है, नाता तोड़ लीजिए। लेकिन जो रोजाना आपके पीछे चमचागिरी कर रहा है, खतरा उससे है, क्योंकि वो छुपे तौर पे क्या करेगा मालूम नहीं है, समझ गए ना? क्यों? आप रास्ते में जा रहे हैं, किसी से लिफ्ट मांगा आपने, आप एक्टिवा से जा रहे हैं या कोई कार से जा रहा है, कोई लिफ्ट मांगा, ठीक है ना, तो उसने कहा अरे नहीं, आप ध्यान ही नहीं दिया, रोका ही नहीं, या मना कर दिया कि नहीं मैं नहीं ले जाऊंगा भाई, उससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है भाई। वो आपका क्या बिगाड़ेगा, वो तो कह रहा है हम अपनी गाड़ी में बैठाएंगे ही नहीं आपको। दिक्कत उससे है जो कार साइड में लगाए, शीशा खोले, फिर <clears throat> एक अनजान आदमी से कहे कि मैडम आइए कहाँ चलना है, मैं छोड़ देता हूँ। नहीं नहीं मैं तो इधर ही जाऊँगी आप, नहीं नहीं मैं भी इधर ही जा रहा हूँ, कहाँ जाना है आपको, मुझे I S B T, नहीं नहीं मैं भी I S B T ही जा रहा हूँ, जहाँ आप कहें वहीं जाने के लिए तैयार है। ये एक्सीड है ना, ऐसे इतना संयोग कैसे हो सकता है? इतना संयोग तो, इतना तो जन्म कुंडली भी नहीं मिलती बेटा।
छत्तीस गुण <laughs> पूरे मिल रहे हैं सड़क पे, इतना तो <laughs> पंडित नहीं मिला पाता है, अठारह बीस तक वो भी हताश हो जाता है। यहाँ तो आप बोल रहे हैं I S B T, तो वो I S B T भी जा रहा है, कह रहा है हम वहीं जा रहे हैं। I S B T में कहाँ? अरे मैं वहाँ बगल में ये रोड है वो रोड है, वहाँ मकान। ओहो अच्छा वहाँ जाएंगे, वहाँ तो हमारी मौसी रहती है, जा तो हम भी वहीं रहे थे। आपको एक्सीड है कि नहीं? एक्सीड सक्सीड में नहीं, बदलेगा ही नहीं। आपको अलर्ट हो जाना चाहिए, ये होने वाला नहीं है। जिन देशों से थोड़ा ऐसे रहता है, पाकिस्तान से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, चाइना से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, हमें जानते हैं अमेरिका से डरने की ज़रूरत है। हमको पता है यार चाइना वीटो करेगा, हमको मालूम है चाइना हमको एन एस जी में नहीं जाने देगा, हमको पता है कि अंतर्राष्ट्रीय आतंकी अगर हम घोषित करेंगे तो यू एन काउंसिल का वो परमानेंट मेंबर है, वीटो कर देगा। रिजल्ट तो हमको पहले से पता है, तो काहे का डर? और हमको ये भी पता है क्या कि हमारे खिलाफ कुछ होगा तो रसिया वीटो कर देगा। हमको डर दोनों परिस्थितियों में नहीं है, समझ गया ना? अगर पता चल जाए कि अगर हम गलती करेंगे तो पिताजी एक तमाचा कान के नीचे दे देंगे, तो काहे का डर पिताजी? भाई गलती करेंगे तमाचा खा लेंगे, डर खत्म। दिक्कत तो तब है कि जब वो गलती ना करें तब भी ठोंक दें। <laughs> दिक्कत वहां है ना कि आज तो यार सुबह शाम हमने कोई गलती नहीं किया, फिर भी राशन पानी ले क्यों चढ़ गए ये ऊपर। अब समझना मुश्किल है। बहुत कूटनीतिक तौर पर यह बात बहुत जमने वाली है। लिखिएगा, besides the U S, Russia and other European nations, besides the U S, Russia and other European nations have been seeking to take advantage of its strategic position, of its strategic position. इसके अलावा अमेरिका, रूस तथा अन्य यूरोपीय राष्ट्र इसके अलावा अमेरिका, रूस तथा अन्य यूरोपीय राष्ट्र इसकी सामरिक स्थिति का लाभ उठाने की फिराक में रहे हैं। ठीक है, रहे हैं। ऐसे में in such a situation freeing Bhutan completely is not right from the point of view, लिखिए Bhutan completely is not right from the point of view of Indian security. ऐसे में भूटान को बिल्कुल मुक्त कर देना भारतीय सुरक्षा की दृष्टि से सही नहीं है। हम्म भूटान को बिल्कुल मुक्त कर देना भारतीय सुरक्षा की दृष्टि से सही नहीं। क्लियर हो गए होंगे कि भूटान पर थोड़ा सा अंकुश भारत का होना चाहिए। ठीक है, तो भारत क्या चतुराई कर सकता है मालूम है? दो हज़ार सात में क्या हुआ कि हम आपको सलाह नहीं देंगे, सहयोग करेंगे, लेकिन सहयोग में ही सलाह दे देंगे। हाँ, सहयोग में ही सलाह दे देंगे। क्यों वांगचुक जी? जी मोदी जी, वहां कहाँ चक्कर में पड़े हैं आप? ढोकला में नहीं देखे हैं? हाँ, आपकी बात ढोकला खिलाएगा वो, ढोकला जो हमारे यहाँ होता है। चीन को खटकती है यह संधि, एक लिखें, the treaty strikes China, this treaty, क्या बोले यार खटकना, क्या बोलेंगे खटकना बताओ? हाँ, स्ट्राइक्स लिख सकते हैं। हाँ, क्यों स्ट्राइक को खटकना कह सकते हैं? स्ट्राइक किया मेरे दिमाग में, वही तो बात हुआ। क्यों भाई तुम बताओ विजय। अच्छा, जैसे तुमने कहा यार मेरे दिमाग में एक बात स्ट्राइक किया, क्या बोलोगे इसको? मेरे दिमाग में एक बात आई, खटकी, हाँ नहीं कुछ और होगा क्या? खटकना का
तो पॉजिटिव निगेटिव दोनों।
नहीं तो जो उसके दिमाग में स्ट्राइक करती है, हम निगेटिव स्ट्राइक कर रही <laughs> हाँ? लिखो यार, अब जब जब अंग्रेजों जब भारत छोड़ो <laughs> जब लिखो this treaty strikes, यह संधि चाइना को खटकती है या चीन को खटकती है यह संधि। चाइना लिख लो आगे, क्या खटकती है? वो सोचता है कि भारत इस ट्रीटी करके सुरक्षा कवच बन गया उसका, नहीं अब तक तो हम ऐसे मुंह खोल के कोरोना टाइम में ही निगल लिए होते इसको। ठीक, लिखें the agreement between Bhutan and India strike China. Bhutan और भारत के बीच चीन समझौता समझौता चीन को खटकता है। Bhutan India strike China. India has no legal role in the negotiations between Bhutan and China. Bhutan और चीन के बीच जो वार्ता है उसमें भारत का कोई वैधानिक भूमिका नहीं है। लिखो, India has no legal role in the negotiation between Bhutan and China. China का ये कहना है कि हमारे बीच में जो होता है उसमें India का कोई रोल नहीं है, legal role. But if India's interest is affected, मगर भारत का हित प्रभावित होगा, है ना, अगर भूटान और चाइना के बीच कोई संधि समझौता होता है, बातचीत होती है, भारत का हित प्रभावित होगा, it will inform Bhutan, तो वह भूटान को सूचित करेगा, क्या ये मत करो।
लिखो, four seventy kilometre longer border between China and Bhutan to the west and north. Four seventy kilometre longer border border between China and Bhutan to west and north. चार सौ सत्तर किलोमीटर पश्चिम और उत्तर में भूटान और चाइना की सीमा है। ठीक है। Six fifty kilometre long border between India and Bhutan, India and Bhutan. लिखें, छह सौ पचास किलोमीटर की सीमा भारत और भूटान की है। लिखें, in July two thousand eighteen the Chinese foreign minister made a three day visit to Bhutan. Third July को, इन जुलाई लिखेगा, in July two thousand eighteen the Chinese foreign minister made या विजिट कर, हाँ वही लिख रहे हैं, a three day visit to Bhutan. वो क्या किया, दो हज़ार अठारह में तीन दिन के लिए भूटान की यात्रा पर गया। चीन का विदेश मंत्री तीन दिवसीय भूटान यात्रा पर गया जुलाई दो हज़ार अठारह में। यह डोकलाम के ठीक एक साल के बाद हुआ। डोकलाम दो हज़ार सत्रह में था, है ना, जून में, और इसके पहले वो दो हज़ार अठारह जुलाई में गया। आगे की लाइन लिखिएगा, there is no diplomatic relationship between China and Bhutan. चीन और भूटान के बीच कोई कूटनीतिक संबंध नहीं है।
ठीक है, सुनो, आपको ताजुब होगा जो अगली लाइन लिखाएंगे। चीन और भूटान का कोई डिप्लोमेटिक संबंध नहीं है। डोकलाम के बाद पहली बार और अब तक में भी पहली बार चाइना का वो गया, भूटान गया, विजिट किया। क्या मानेंगे इसको? एक तरफ डोकलाम कब्जा करने के चक्कर में था विवाद, दूसरे एक साल बाद आया, जबकि हमारा उसका कोई डिप्लोमेटिक नाता ही नहीं है, कोई डिप्लोमेटिक संबंध ही नहीं है। तो अगली लाइन में जरा लिखिएगा, which is why Bhutan is not not which is why why Bhutan is not named in Asian countries on China in Chinese foreign ministry website. हाँ, क्यों, क्या समझ में आया? हाँ, not named लिखा मैंने। हाँ, आप इसका अर्थ समझ रहे हैं कि नहीं? पहले लिख ले तब समझा। चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री वेबसाइट पूरा लिख लिए हैं कि नहीं अंग्रेजी में? ऋतिक तुम लिख लिए? फिर से बोल दूं। Which is why Bhutan is not named in Asian countries on China's Chinese foreign ministry website. चीन के कूटनीतिक संबंध नहीं है, यही कारण है कि चीन के विदेश मंत्रालय की वेबसाइट पर एशियाई देशों में भूटान का नाम नहीं है। ठीक है, अब इसके दो अर्थ हैं चेला। जो सिविल सर्विसेज होता है ना, जो लिखा होता है वही नहीं पूछता है, आपसे पता कराएगा कि आप क्या सोचते हैं। क्या सोचा, क्या सोचा बताओ, ये समझ में आया इससे? क्यों, कितने लोग सहमत हैं इसकी बात से? सही बोल रही है? हाँ, दूसरा अर्थ क्या निकलता है इसका? सुना, कंट्री कंसीडर नहीं करता। तो जब कंट्री कंसीडर नहीं करेगा तो कंसीडर किस रूप में करेगा भाई? उतना ज़मीन को तो ख़त्म भी तो नहीं मान सकता।
हम्म देखो, अगर वो एशियाई देशों में भूटान को अपने वेबसाइट पे दिखाता ही नहीं है, अगर वो भारत ही मानता है उसे, तो ये संभावना बिल्कुल नहीं है कि ऐसा मानेगा, क्योंकि उसने खा कहा है कि भारत की कोई वैधानिक राइट बनता नहीं। पहले लिखे हैं ना, कहता ना कोई लीगल राइट नहीं बनता India का कि हमारे और उसके बीच के संबंध में वो टांग लड़ाए, लेकिन अगर भारत का इंटरेस्ट प्रभावित होगा तो भूटान से कह सकता है, ये भी लिखे हैं। तो चाइना भारत भूटान का को भारत का हिस्सा तो नहीं मानता है, ये तो तय है। और दुनिया के संयुक्त राष्ट्र संघ में वो सूचीबद्ध है कि वो एशिया का एक देश है। तो जो उसका पहला कह लीजिए या दूसरा कारण ज़्यादा वैलिड लग रहा है उसकी नज़रों में जो है कि भूटान तो हमारा ही है। क्यों? जैसे वो भूटान भूटान को एशिया का देश नहीं मानता अपनी वेबसाइट में, लेकिन अरुणाचल को अपने मानचित्र में दिखाता है। तो अरुणाचल को अपने मानचित्र में दिखाता है तो आप इसका क्या असर समझते हैं? अपना मानता है। क्यों? हम कश्मीर को पूरा दिखाते हैं कि नहीं? ऐसे पूरा जो कश्मीर दिखता है, ये वाला तो हिस्सा ही नहीं यार तुम्हारे पास, इधर वाला नहीं, अक्साई चीन इतना तुम्हारे पास बचा है। नक्शा पूरा क्यों दिखाते हो? क्योंकि आप अक्साई चीन और पाक अधिकृत कश्मीर को अपना मानते हैं। इसको उसको पीओके कहते हैं, इसको सीओके कहते हैं। चाइना ऑक्यूपाई कश्मीर है, वो पाकिस्तान ऑक्यूपाई कश्मीर है। ठीक है, हम्म ये है, ठीक।